इस वीडियो को लाइक करें हमारी चैनल को सबस्क्राइब कर बैल आइकन ज़रूर पेज करें हमारी नीव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए एलो फ्रेंड्स जैसी कृष्णा राधे राधे फ्रेंड्स आज हम संक्टा माता ब्रद की कथा सुनेंगे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा अपनी दोस्तों में जादा से जादा शियर करिएगा और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करिएगा जिसे मेरे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोकिफिके सन आपको समय से मिल सके कूझा अपने भगतों की संकट को चड़ मात्र में दूर करती है संक्टा माता ब्रत कथा इस प्रकार है एक बुडिया का एक बैटा था जिसका नाम था रामनाथ रामनाथ धनकमाने के लिए करती थी बुड़िया का यह क्रम रोज चलता रहा एक दिन कुए में से दिये कि माँ नामक एक इस्त्री निकली और उसने बुड़िया से पूचा बुड़ी माँ तुम इस तरह बैठकर क्यों रोती हो तो मैं किस बात का कश्ट है तुम मुझे अपना दुख बताओ मैं तुम मुझे बार-बार ऐसा क्यों पूच रही हो क्या सचमूच ही तुम मेरा दुख जानकर उसे दूर कर दोगी बुड़िया के बात सुनकर दिये की माने उत्तर दिया मैं अवस्ठ ही तुमारी कश्टों को दूर करने का प्रत्र करूंगी बुड़िया ने दिये की मां का ऐसा मेरा बेटा कमाने के लिए परतिश चला गया है उसके पीछे मेरी बहुँ मुझे बहुत बुरा भला कहती रहती है यही मेरी दुख का कारर है बुढ़िया की बात सुनकर दिये की मानि कहा यहां के बंड में संग्टा माता रहती है तो अपना दुख उन से सुना कर कष्ट से चुटकारा पाने के लिए प्राथना करो बहुत तयालू है दुखनियों के प्रति बहुत सहानुगूती रखती है निसंतानों को संता निर्दनों को धन्वान निर्वल को बलवान और अभागों को भागवती बनाती है उन्हें किरपा से स्वभागवती इस्तरियों का पास गई और उनके चड़नों में गिरकर विलाब करने लगी संग्टा माता ने बड़े ही दयालू होकर बुढ़िया से पूंचा बुढ़िया तुम किसकार इतने दुख से बार बार रोती रहती हो बुढ़िया ने कहा है माता आप तो सब कुछ चानती हो आप से तो कुछ भ का परदेश चला गया है उसके घर में न रहने से मेरी बहु मुझे बहुत तरह-तरह की सुनाया करती है उसकी बात मुझे सहन नहीं होती इसी कारण परेशान होकर मैं बार बार रोया करती हूं बुढ़िया की इस दर्दभरी कथा को सुनकर संक्ता माता ने कहा तुम घर जा संक्ता माता के कहे अनुसार उस बुढ़िया ने मनोती मांगर पूजा की और स्वाहिन इस्तरियों को भोजन के लिए आमंतित किया परंतु बिचित्र बात यह हुई जब बुढ़िया ने इस्तरियों के लिए लड्डू बनाने शुरू गये तो उससे साथ की जगए आठ लड्डू बन गई इस बात से बुढ़िया बहुत ही अस्वंजा समय पड़ गई ऐसा होने का किया कारण है कहीं मुझसे किने में कोई गल्ती तो नहीं हो रही है अथ्वा अपने आप आठ लड्डू बन जाने का कोई अन्निकारण है उसी समय संक्ता माता एक ब्रद इस्त बोजन के लिए आमंतरित किया है किन्तु जब गिनकर साथ लड्डू बनाती हूं तो वे लड्डू अपने आप ही आठ बन जाते हैं मैं इसी बात से सिंताम पड़ गई हूं बुढ़िया की बात सुनकर संक्ता माता ने कहा क्या तुमने किसी बुढ़िया को भी आमंतरित क बुडिया कहने लगी नहीं मैंने ऐसा नहीं किया है परनतु तुम कौन हो संक्टा माता ने रूप दारी संक्ताए को भजन केलिए आमन्त्रित खलत सब्सब्र करा लिया से मिलने की इच्छा उत्पन हुई और वह अपने घर के लिए चल दिया कुछ दिन बितने के बाद वह बुढ़िया संक्ता माता की पूजा कर स्वागनों को बोजन करा रही थी किसी ने उसके लड़के के आने की सूचना दी लेकिन बुढ़िया अपने कामें लगी रही उसन मेरे प्रती कितना प्रेम रखती है जो ख़वर पाते ही मुझे मिलने आ गई परंतु मेरी मा को मुझे पर जरा भी प्रेम नहीं है मेरे आने की ख़वर पाकर मेरी मा मुझे मिलने नहीं आई जब पूजा का काम समाप्त हो गया सभी स्वागने बोजन करके अपने घर को लो उशका मन अपनी पत्नी से हट गया। उसने मा से कहा मा या तो मैं यहां रहोंगा या यह रहेगी। बुढिया ने कहा बेटा तुम्हें मैंने बड़ी कठ़िन तपस्या से पाया है इसलिए तुम्हें छोड़ नहीं सकती इसलिए चाहे। बहु का त्याग भी करना पड़े मैं कर सकती हूं अथय लड़के ने अपनी इस्तरी को घर से निकाल दिया घर से निकल कर बाहर आए तो बहुत दुखी मन से एक पीपल के पेड़ के नीचे बैठ कर रोने लगी एक राजा उदर से जा रहा था उसे रोता देखकर राजा कुछा तुम क्यों रो रही हो तब उसने अपनी सारी बथा राजा को कह सुनाई राजा ने कहा आज से तुम मेरी धर्म बहन हो इसलिए रो मत तुमारे सभी कष्टों को दूर करने का प्रयास करूंगा या कहकर राजा उसे इस तरी को अपने महल में लेकर आ गया महल जाकर राजा ने राणी को सारी कथा सुनाई और राणी से कहा देखो आसे मेरी धर्म बहन है इसी महल में रहेगी और इसको किसी पकर का कोई कष्ट नहीं होना चाहिए राजा के यहां पहुंचकर कुछ दिन बाद धर्म से प्रेरित होका रामनात की इस्तरी ने भी संक्टा माता का ब्रत आरम कर दिया और संक्टा माता के निमित स्वागनों को भूजन कराने के लिए आमंत्रित किया उसने राणी को भी आमंत्रित किया जब भी स्वागने कर दिया कुछ समय बाद संग्टा माता की किरपास से रामनाति अपनी पत्नी को स्खुजते हुए राजा के महल में आया वहां आकर अपनी पत्नी को संग्टा माता की पूजा करते हुए देखा तो संग्टा माता को हाथ जोड़कर बढ़ाम किया और अपनी पत्नी से कहा रिय अब मेरे अपराद को चमा करो पतनी ने कहा नात यह सब प्रारब्द से ही होता है इसमें आपका कोई दोश नहीं है आप मेरे इशल रूप हो मेरे ही अपराद को चमा करें यह कहकर दोनों ने विदी पूरुबग संग्टा माता ब्रत की कथा सुनी संग्टा माता की पूजा क पूजा को समाप्ट कर स्वागनों को जिमा कर दोनों पती पतनी अपने घर की और प्रस्थान के लिए तया हुए जाते समय रामनाथ की स्रीनी राजा रानी से कहा जब मुझे पर दुख पड़ा था तो आप लोगों ने धर्म बहन बना कर मुझे आसरे दिया था यदि आपक के जाते ही उनका राजपाट नश्ट हो गया ऐसी वपत्ती में पढ़कर रानी निराजा से कहा ना मालूम बहे तुमारी धर्म बहन कैसी थी उसके यहां से जाते ही सब कुछ नश्ट हो गया रानी निराजा से कहा जाते समय बहे कह गई थी कि जब मेरे परकष्ट पड़ा तब मैं तुम्हारे यहां आई और कदाचित तुम्हारे उपर कोई भी कष्ट पड़े तो तुम मेरे घर चले आना इसलिए हम लोगों को उसके यहां ही चलना चाहिए ऐसा बिचार कर राजा रानी दोनों ही अपनी धर्म बहन के घर आ गए वहां आ जाकर रानी ने कहा बहन तुम्हारे जाते ही ऐसा क्या हो गया कि हमारी सारी संपत्ती नश्ट हो गई हम लोग बहुत पदेशानी में पड़े हुए हैं रानी की बात सुनकर रामनात की इस्तिरी ने कहा बहन मैं तो कुछ नहीं जानती मेरी तो सब परता धरता संग्ता माता है इनके अत्रिक्त कोई दूसरा नहीं है इसलिए मेरी राय में तुम संपता माता से अपनी भूलों के लिए छमायासना करो उन्हीं की मान मनोती से तुम्हारा काम बन जाएगा तुम्हारे सारे बिगडे काम अपने आप सुधर जाएंगे रामनात की इस्तिरी की बात सुनकर रानी निस्रद्धा बक्ती से संपता माता का ब्रत किया और स्वागनों को जिमा कर अंजाने में हुई अपनी सभी भूलों के लिए संपता माता से बार बार छमा मांगी रानी कैई ऐसा करते ही संपता माता पसंद हो गई और रात में रानी को सुपनी में कहा कि तुम दोना पती पतनी अपनी मह को चले जाओ बहां जाकर मेरी पूजा करना और मेरे निमत सुहागनों को जुमाना ऐसा करने से तुमारा गया हुआ राजपाट तुम्हें दोबारा बापस मिल जाएगा। राज भूगुरी लगें बोले का मता की जयाँ अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो अधो वीडियो को लाइक कर दीजिए आपने फैमली फ्रेंड्स में यादा से श्यायदा कर दीजी और मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लिजी बाई बाई फ्रेंट्स